हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में Pn Gadgil Jewellers के बारे में। तो देखिए, Pn Gadgil की लिस्टिंग हुई, लिस्टिंग जोरदार हुई। कल दोस्तों हमने लिस्टिंग डे स्ट्रैटेजी का वीडियो बनाया था और मैंने आपको अपर एंड दी थी 830 और आज देखिए लिस्टिंग एग्जैक्टली 830 पर हमको देखने को मिली है। और ये आपको मैंने कहा था दोस्तों कल भी कि ज़रूर ग्रे मार्केट में आपको थोड़ी बहुत डाउन साइड देखने को मिल रही है, बट अगर आप कंपनी को देखेंगे तो कंपनी मुझे काफ़ी बढ़िया नज़र आती है। और वही देखिए पॉइंट था जिसको लेकर मैं डेफिनेटली काफ़ी पॉजिटिव था, because अपने आप में आपको मैंने कल भी बताया था कि जब कोई स्ट्रॉन्ग ब्रांड की कंपनी निकल कर आती है जो लगातार बढ़िया कर रही है उस स्पेस के अंदर, तो उसको मार्केट्स भी डेफिनेटली वैल्यू करता है और एग्जैक्टली ऐसा ही होता हुआ नज़र आया। लिस्टिंग करीबन दोस्तों आज 830 पर हुई, पर ज़रूर उसके बाद स्टॉक में थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग बनती हुई नजर आई। करीबन दोस्तों आज का दिन का लो था 781 और 787.90 पे स्टॉक ट्रेड कर रहा था एट 330। एग्जैक्ट क्लोजिंग जो 793 की है। तो ये हम जरूर कह सकते हैं कि दोस्तों at the end of the day selling pressure तो आपको हावी देखने को मिला। आज के दिन टोटल लाकर दोस्तों 246 लाख शेयर्स हमको ट्रेड होते हुए देखने को मिले। कंपनी की मार्केट कैप जो है वो दोस्तों अब करीबन 10,692 करोड़ हो चुकी है, यानी मोर देन 10,000 करोड़ की ये कंपनी हो चुकी है। आज डिलीवरी परसेंटेज करीबन 41.08 का आपको देखने को मिलेगा। ज़रूर आज अगर आप मूव देखेंगे तो लिस्टिंग के बाद उतना अच्छा देखने को नहीं मिल पाया। मेजरली दोस्तों लिस्टिंग पे आपको जितना अच्छी लिस्टिंग होती हुई नजर आई, उसके बाद स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली, राइट। क्योंकि आज अगर आप देखेंगे हुआ क्या है कि एक चेंज आपको देखने को मिलेगा प्राइस डिस्कवरी के अंदर। पहले दोस्तों प्राइस डिस्कवरी एक ही टाइम पे होती थी, होता है वो है नाइन नाइन फोर्टी फाइव, बट अब क्योंकि दोस्तों यहाँ पर सेबी ने नया रूल निकाल रखा है जिसमें 9:35 से 9:45 के बीच में कहीं भी और कभी भी आपको प्राइस डिस्कवरी होती हुई नजर आ सकती है। तो एग्जैक्टली दोस्तों एनएसई पे तो 9:35 के आसपास ही हो गई थी और बीएसई पे उसके 4 मिनट बाद हुई थी, तो डिफरेंस हमको करीबन 4 रुपये का देखने को मिला। बट ओवरऑल ये बात सही है कि जो प्राइस डिस्कवरी है उसमें और ज़्यादा आपको क्लैरिटी देखने को मिलेगी, because बहुत बार होता क्या है, काफ़ी लोग बहुत सेलर्स हो जाते हैं, काफ़ी लोग बहुत बायर्स ऑर्डर लगा देते हैं, तो उसके कारण भी कभी कभार इशू देखने को मिलता है, राइट। तो इसके कारण हमको प्राइस डिस्कवरी आज मैं कहूँगा अच्छी देखने को मिली। चलिए वो बाकी की बात है, बाकी जो ज़रूरी बात है वो क्या है, ज़रूरी बात ये है कि दोस्तों इन्वेस्टर्स ने आज 73% बनाया, जिनको भी अलॉटमेंट लगा था उनको 73% लिस्टिंग गेन होता हुआ नजर आया। अगर आपने यहाँ पर प्री ओपन में वेट किया तो आपको 73% तो डेफिनेटली मिले ही हैं। तो अपने आप में आप समझ सकते हैं कि जब अच्छा खासा प्रॉफिट होता है तो उसके बाद थोड़ी बहुत मुनाफा वसूली देखने को मिलती है। हाँ, आप कह सकते हैं बजाज हाउसिंग फाइनेंस तो लिस्टिंग के बाद भी चलता हुआ नजर आया। तो देखिए डिफरेंस हर कंपनी में होता है, वो आपको समझ में आना चाहिए। बट मोटा मोटी आपको समझ में आना चाहिए कि देखिए जब अच्छा मुनाफा हो रहा है तो आ, वो देखने वाली बात है। और मार्केट्स में उसके बाद हमेशा ऐसा देखा जाता है कि जब अच्छा मुनाफा हो जाता है तो स्टॉक्स में बहुत बार गिरावट देखने को मिल जाती है, जो एग्जैक्टली इस बार हमको देखने को मिला है।
अब क्वेश्चन तो ये आता है दोस्तों कि इन लेवल्स पर भी करना क्या चाहिए, राइट। तो यहाँ पर एक एक्सपर्ट क्या व्यू देने पहले आपको उनका व्यू बताता हूँ, then मैं आपको अपना व्यू बताऊंगा। तो देखिए उन्होंने साफ साफ कहा है कि जिन लोगों ने भी अप्लाई किया था लिस्टिंग गेन्स के लिए वो अपना प्रॉफिट बुक कर सकते हैं और एग्जिट कर सकते हैं, क्योंकि a small size initial offer is already listing at a strong premium और जो प्रोबेबिलिटी है फर्दर रैली की in the commodity stock in current skyrocketing gold prices is limited. मतलब उनका कहना है कि जो तेज़ी अब यहाँ से आगे देखने को मिलेगी वो ज़्यादा नहीं है, उनको लिमिटेड ही तेज़ी देखने को मिलती है, लग, तेज़ी देखने को मिल सकती है because जो करंट गोल्ड प्राइसेस है वहाँ पे लगातार तेज़ी देखने को मिल रही है, एक बड़ी बात कही गई। इसके अलावा दोस्तों एक और एक्सपर्ट जिन्होंने कहा कि जो इंडिया का ज्वेलरी मार्केट है वो बेनिफिट करता है क्योंकि कल्चरली एफिनिटी है गोल्ड की तरफ और एक value as a store of wealth किया जाता है, एक हेज लिया जाता है अगेंस्ट इन्फ्लेशन और कोलैटरल रहता है लोन्स के लिए। और वहीं अगर ये भी कहा गया जो पीएनजी है, राइट, जो Pn Gadgil Jewellers है वो भी लेवरेज करते हैं this cultural affinity, उन्होंने साफ साफ कहा, इसीलिए कंपनी ने काफ़ी बूस्ट भी किया है, उनका डाइवर्सिफाइड किया है प्रोडक्ट रेंज, करीबन टेन थाउजेंड एस के यूज़ है इनके पास गोल्ड के अंदर, बारह सौ सिल्वर, सत्ताईस सौ प्लेटिनम के अंदर और चौबीस हज़ार डायमंड ज्वेलरी के अंदर। ये इतना ब्रॉड बेस कस्टमर नीड्स को पूरा कंप्लीट करते हैं। अब थर्टी नाइन स्टोर्स देखिए ऑपरेट कर रहे हैं, जिसमें थर्टी एट महाराष्ट्र के अंदर है, एक गोवा के अंदर है, एक यूएस के अंदर भी है, राइट। तो इसलिए कंपनी का जो ब्रांड प्रेजेंस है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिखता है। एक्सपर्ट के द्वारा ये कहा गया कि देखिए जो पीएनजी है फाइनेंशियली भी काफ़ी रोबस्ट ग्रोथ है कंपनी की, सिग्निफिकेंट तेज़ी देखने को मिली, मतलब सिग्निफिकेंट इंक्रीज देखने को मिला है रेवेन्यू के अंदर, एबिटा बढ़ता हुआ देखने को मिला है ड्यूरिंग 2022 2024, ये उन्होंने कहा है। और यही है कि हाँ, जिनके पास उन्होंने साफ कहा जिनके पास पोजीशंस है, अगर आप यहाँ पर होल्ड कर सकते हैं इसको for a medium to long term perspective, तो एक एक्सपर्ट का व्यू बेचने का है, एक एक्सपर्ट का व्यू अगर आप देखेंगे तो मेजरली शॉर्ट टर्म का तो नहीं, लेकिन लॉन्ग टर्म का ज़रूर यहाँ पर होल्ड की वो सलाह आपको देते हुए नज़र आ रहे हैं। तो ये बेसिकली कहा गया है। अब मैं आपको वापस से थोड़ा बहुत इस कंपनी के बारे में बताता हूँ। जो मेजर दोस्तों इस कंपनी के अंदर खास बात है ना, वो क्या है, वो दोस्तों इनका बिजनेस है, राइट। जिस तरीके से कंपनी ने अपने बिजनेस को चलाया है, ये आप समझ सकते हैं कि ग्रोथ और आज की लिस्टिंग उसके पीछे का रीज़न था डेफिनेटली बिजनेस एंड डेफिनेटली जैसे मैंने कहा ब्रांड, राइट। कंपनी के अगर आप प्रोडक्ट कैटेगरीज देखेंगे तो उसमें पहला कलेक्शन है, जिसमें अगर आप देखेंगे बहुत सारी चीज़ें हैं, duplicate designs, colour mangalsutra, divine collections. Diamonds पे कंपनी काम करती है, गोल्ड में, सिल्वर में, वुमेंस ज्वेलरी में, मेंस ज्वेलरी के अंदर। इसलिए अगर आप टोटल देखेंगे तो कंपनी ने जब एफ वाई ट्वेंटी थ्री में अपने नंबर्स पेश करे तो उनका रेवेन्यू 76% ग्रो कर जाता है। 32% इसमें जो इंक्रीज था वो ज्वेलरी सेल्स के अंदर था और 280% जो लो मार्जिन बुलियन सेल्स होती है उसके अंदर इंक्रीज देखने को मिला। तो इस बात आने वाली क्या है कि लगातार ग्रोथ क्यों देखने को मिल रही है। इसके अलावा देखिए कंपनी ने एक इंटरेस्टिंग बात किया है कि अपनी बावन करोड़ की एक कंपनी को राइट ऑफ किया जो यहाँ पर लॉस मेकिंग थी, जो इसकी एक सब्सिडरी थी दुबई के अंदर, P N Gadgil jewellers D M C C नाम से थी, जिसको कंपनी ने यहाँ पर बंद भी किया था। ये भी इंपॉर्टेंट बात थी।
बाकी इससे अगर आप देखेंगे तो कंपनी ने कुछ बिजनेस को अगर देखा है तो सोल्ड ऑफ कर रखा है या फिर डिसकंटिन्यू किया है, जो यहाँ पे नुकसान हो रहा है। मतलब अगर आप कंपनी को देखेंगे तो किस स्टाइल चलती है वो, जो लॉस मेकिंग होता है उस पर ज़्यादा कंपनी समय व्यर्थ नहीं करती है, उसको बेच कर निकल जाती है। ये साफ साफ अगर आप नोटिस करेंगे तो होता है। इसीलिए जब आप कंपनी के नंबर्स देख रहे हैं तो ज़रूर कंपनी के नंबर्स को आप इस तरीके से देखिए कि सेल्स किस तेज़ी से ग्रो कर रही है कंपनी। मार्जिन इस बिजनेस में ओवरऑल ज़्यादा रहते नहीं है, तो कंपनी के तीन चार परसेंट पर मार्जिन है, बट प्रॉफिटेबिलिटी भी ग्रो करती जा रही है। इसलिए दोस्तों कंपनी ने अगर पिछले एक साल में देखेंगे तो पैंतीस परसेंट से अपनी सेल्स बढ़ाई है, तो प्रॉफिट एक सौ आठ परसेंट से बढ़ा है। सो यही देखिए एक सबसे पॉजिटिव चीज़ है। अब आ जाते हैं दोस्तों यहाँ पर कितना शेयर चल सकता है। देखिए सिंपल सी बात है, आज एक बहुत अच्छी लिस्टिंग देखने को मिली और लिस्टिंग के बाद मुनाफा वसूली होती हुई नजर आई है। हमेशा बात ध्यान रखिए, थोड़ा सा स्टॉक का समय देना सीखिए कि अगर कोई आईपीओ रिसेंटली लिस्टेड होता है तो मैं तो हमेशा ही कहता हूँ कि उससे दूर रहना चाहिए। ज़्यादा देखिए उसके अंदर बाइंग सेलिंग के बारे में सोचना नहीं चाहिए कि जल्दी निकाल लेके पैसा बना लेता हूँ, ये कर लेता हूँ, ऐसा नहीं होता। शॉर्ट टर्म में ये बात ध्यान रखिए वॉलेटाइल रहता है मार्केट और वो ही वॉलेटिलिटी देखने को मिलती है। क्योंकि इसकी अच्छी लिस्टिंग हो चुकी है तो आपको ये कहूँगा जिनके पास नहीं है अभी भी ना लेने की कोशिश करें जब तक इसका रिजल्ट नहीं आ जाता। रिजल्ट तक आप वेट करिए या फिर थोड़ा बहुत स्टॉक को ठंडा होने दीजिए। सबसे बड़ी बात यही है, इनके पास ऑलरेडी है। सिंपल सी बात है, कल भी आपको ने कहा था कि अगर आपका व्यू लॉन्गर टर्म का है तो ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं है। थोड़ी बहुत गिरावट तो देखिए चलती रहेगी, राइट। आज पाँच परसेंट गिरा है लिस्टिंग के बाद। अब ज़रूर कह सकते हैं जिन लोगों ने नहीं बेच पाए उनको तो पाँच परसेंट का अभी भी नुकसान हो गया उस हाई से, बट इतना तो देखिए आपको सहना ही पड़ेगा। बट बड़ी बात क्या है कि देखिए अभी भी अच्छे खासे लेवल्स पर स्टॉक चल रहा है। मेरे हिसाब से ये ज़रूर है कि दोस्तों स्टॉक ने एट हंड्रेड का लेवल जो नीचे तोड़ा है वो एक अलग बात है कि वो लेवल अगर नहीं तोड़ता, वहाँ के ऊपर टिका रहता तो बढ़िया रहता, बट ठीक है क्योंकि क्रॉस नीचे तोड़ दिया है तो ज़रूरी बात यह है कि जो आज का लो था, राइट, वही कल हमको टेस्ट होता हुआ नजर आएगा क्या उसके नीचे जा सकता है। वैसे मेरे हिसाब से देखिए मार्केट्स में थोड़ी बहुत तेज़ी बन सकती है कल के दिन, बिकॉज यूएस में अच्छा मूव देखने को मिल रहा है। बट क्योंकि रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है तो डेफिनेटली वॉलेटाइल ज़्यादा ही रहेगा, ज़्यादा ही उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे। स्पेसिफिकली मेरे हिसाब से यहाँ पर जो नज़र आता है कि स्टॉक के अंदर अभी थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है क्योंकि रिसेंटली लिस्टेड कंपनी है। एग्जैक्ट कोई ऐसा नहीं समझ सकते कि देखिए हाँ, इसी तरफ जाता हुआ नज़र आएगा, ये कहना अपने आप में काफ़ी मुश्किल है क्योंकि अगर आप खुद नोटिस करेंगे कि स्टॉक्स किस तरीके से मूव करते हैं। बट मेरे हिसाब से अगर एक कंपनी के बारे में बात करते हैं तो overall it's a good business, right. मेरे हिसाब से ये एक ऐसा स्टॉक है जिनके पास है, पोर्टफोलियो में आप रख सकते हैं लंबी अवधि के लिए, ग्रो करती नजर आएगी क्योंकि कंपनी के पास जो अभी पैसा गया, ये बात ध्यान रखिएगा, इससे भी कंपनी अपने स्टोर्स को ही और ओपन करती नजर आएगी। तो आई थिंक वो एक बहुत पॉजिटिव पॉइंट है जो आई थिंक यहाँ पर आ, सोचने वाली बात है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, देखते कहाँ तक जाता है कल के दिन। मेरे हिसाब से देखिए आठ सौ दस, आठ सौ बीस, आठ सौ तीस तक जा सकता है कल के दिन। बट हाँ, अगर यहाँ पर और गिरावट आती है तो साढ़े सात सौ रुपये नीचे में बनता है, उससे नीचे मेरे हिसाब से आता हुआ नजर नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़ो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.